नमस्कार में हूं राधा सिंग आप देख रहें इंडिया 24 इंटु सावन लाइट टीवी आए नजर डालते हैं इस वक्त की बड़ी खब्रू पर वही दिल्ली विधान सभा चुनाओ 2020 के मद्दे नजर परचार की कड़ी में भारती जन्ता पार्टी के राष्टी अध्यक जेपी नड़ा पालम विधान सभा की संगटनात्माग बैठक में पार्टी कार्यकरताओं के सम्मोधित करेंगे या बैठक सक्डर साथ रामफल चौग स्थित द्वारका के भाष्पा कारयले में होगी पालम विधान सभा च्छेतर से भारती जन्ता पार्टी से विज़े परचार करेंगे इनके साथ ही भाष्पा से जुडे फिल्मी कलाकार भी पार्टी उमिद्वारों के लिए दिल्ली की सडकों पर वोट मांगते नजर आएंगे भासपा ने अपने इस्टार प्रचारकों की सूची चुनाओ आयोग को सौब दी है इस सूची में मोधी शाव और नडड़ा के साथ ही केंद्रिय मंतरी राजनाथ सिंग वा नितिन गड़गरी सहित कई केंद्रिय मंतरियों वा वरिष्ट नेताओं के नाम शामिल है उत्रप्रदेश के मुखमंद्रियों गया दितनाथ सहित अन्य भासपा साशित राज्यों के मुखमंद्रियों को भी दिल्ली में चुनाओ प्रचार के लिए उतारा जाएगा आपको बता दे दिली के सभी सांसतों को भी स्टार प्रचारकों की सूची में रखा गया है कला जगत से राजनीती में आने वाले भास्पा नेता भी पार्टी के पक्ष में हवा बनाने के लिए रोड़ सो करेंगे महराश्ट की मुखमंतरी उधर ठाकरे अपनी सरकार के सो दिन पूरे होने पर रामलाला के दर्सन करने अध्या जाएंगे यह सवाल इसलिए खड़ा हो रहा है क्योंकि कॉंग्रेस और शिशेना अब साथी है महाराष्ट में कॉंग्रेस और NCP ने स्यूसेना को समर्थन दिया हाला कि स्यूसेना और कॉंग्रेस की विचार धारा एकदम जुदा रही है कई मुद्धों पर कॉंग्रेस और स्यूसेना गडबंधन से पहले आमने सामने नजर आई है ऐसे में दिली की भाजबा संसद मिनाकशी लेखी ने भी स्यूसेना की चुटकी लेते हुए पूछा है कि क्या स्यूसेना कॉंग्रेस के साथ अध्यज आईगी बता दे कि महाराश्ट में गडबंधन के बाद भी कॉंग्रेश और स्विशेना संसद में नागरिक्ता संसोधन कानून के मुद्दे पर अलग-अलग खड़ी नजर आ रही थी स्विशेना ने लोग सभा में सिये बिल का समर्थन किया था वहीं राजसभा में वोटिंगे दोरान सदन से वोक आउट कर एक तरह से इसका समर्थन किया था वहीं आपको बता दे कॉंग्रेश शुरुआस से ही इस बिल का विरोध करती रही है जो अब तक जारी है हाला कि शुषेना ने लोग सभा में इस बिल का समर्थन किया तो राज में उधर ठाकरे की मुख्यमंद्री की कुर्षी हिल गई कॉंग्रेस की तरफ से तुरंच चेताऊनी दी गई गी थी अगर स्यूसेना ने राजसभा में बिलका विरोध नहीं किया तो राज की सत्ता सिवा बेखल हो सकती है कॉंग्रेस के दबाओं में स्विसेना ने राजसभा में बिलका विरोध करने की सारजनी घोशना भी कर दी है आपको बता दे पिछले दिनों संजे राउद को इंद्रा गांधी और अंडर वर्ड डॉन करीम लाला पर दिये अपने बयान को भी कॉंग्रेस नेताओं के विरोध के बाद वापस लीना पड़ा था वाई चारखन के मुखमंद्री हेमंत सोरिन 24 जनवरी को अपने मंद्री मंदल का विस्तार कर रहे है इस बाबत सीम ने राजवाल डॉपदी मुर्मू से मलाकात की है कहा जा रहा है कि शुक्रुवार को दपहर एक बजे हेमंत काबिनेट का विस्तार होगा कॉंग्रिस और जामुमो के कुल आठ मंत्रियों को राजवान में पद और गोपनियता की सपत दिलाई जाएगी जारखन में राजमंत्री परिशत का विस्तार 24 जनवरी को होगा इससे पूर गुरुवार को मुक्रमंत्री हेमंच सोरिन ने राजवाल डॉपदी मुर्मू से राजवान में मुलाकात की थी समझा जा रहा है कि इस दोरान उन्होंने नए मंत्रियों के नाम राजवाल को सौपा वह मंत्रियों की संख्या और विभागों को लेकर भी बाते फाइनल हो चुकी है इधर मंत्री पद के बटवारे पर लगभग शहमती बन चुकी है बताया जाता है कि कॉंग्रेस को मंत्रियों के तीन पद और मिल सकते हैं इसके साथ कॉंग्रेस के पांच मंत्री हो जाएंगे जामों के खाते में मंत्रियों के कुल पांच पद मिले हैं राजत को एक पद बहले ही जही दे दिया गया कॉंग्रेस कोटे से राजेन सिंग दीपका पांडे तथा बन्ना गुपता को मंत्री बनाने की चर्चा है जामों मोच से इस्टीफन मरांडी, चमपाई सोरेन, हाजी हुसेन अंसारी, जगरनात महतो, दीपक बिरुवत अथा मत्रा महतो के नाम की चर्चा है हाला के अंतिम समय में कुछ नाम बदल भी सकते हैं सियम हेमन सोरेन ने बुद्वार के दिन में कहा था कि जल्द ही उनके मंद्री मंडल का विस्तार किया जाएगा इस बाबत सारी बाते साय कर्ग राजिभों से समय मांगा जाएगा नाइदिली से लोटने के बाद हवाई अड़े पर हेमन सोरेन सम्मा दाताओं से रूबरू थे हेमन सोरेन ने चुटकी लेते हुए कहा कि हालिया विदान सबा चुनाओं में विपक्ष की करारी घार हुई है उन्हें बहुत कुछ छेलना पड़ा है वही साथी खबर आरी है कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता दिग्विजय सिंग ने कहा है कि RSS का काम ही जगड़े दंगे फसाद और विवात कराना है दिग्विजय ने जनसंख्या नियंतर पर कहा है कि RSS के लोग ये भूल जाते हैं कि जनसंख्या पढ़ाने का मूल कारण गरीबी है गरीब लोगों के यहां ही जादा बच्चे मिलेंगे और पढ़े लिखे लोगों के यहां कम राजगर घटना पर कहा कि धारा 144 का उलंगन किया है यदि कोई महिला कलेक्टर के साथ गाली गुरौश करेगा तो ऐसे में उन्हों मोदी और गरह मंत्री अमिसा कह रहे हैं कि अनर्सी पर बात ही नहीं हुए देश की जनता को यह बताया जाना चाहिए कि जूट कौन बोल रहा है उन्होंने कहा कि राश्पतिने संसद में अभिवाशन में अनर्सी लाने की बात कही थी इसके बाद अमिसा ने कहा था कि पहल और इसका नर्सी और सिये का विरोध हो रहा है उन्होंने कहा कि सिये की जरूरत ही नहीं थी जब वे प्रदेश की मुखमंत्री थे तब कई बार उन्होंने देश के बाहर से आये लोगों को देश की नागरिक्ता दी वहीं बिहार के मुखमंत्री और जन्ता दल यूनाइटेट के राष्टी अद्धिग नितिस कुमा ने अपने बड़बोल नेताओं पौन बर्मा को कड़ी नसीहत देते हुए कहा है कि उन्हों जहां जाना हो वहां जाएं उनको हमारी सुपकामना है नितिस ने कड़े सब्दों में कहा कि नागरिक्ता संसोधन कानून और राष्टी नागरिक्ता पंजी को लेकर पार्टी का स्टैंड स्पस्ट है नितिस कुमार ने पार्टी विरोधी बयान देने वालों पवन बर्मा और प्रसांत की शोर पर सक्ती दिखाते हुए स्पस्ट कर दिया है कि बिहार में भार्टी जन्ता पार्टी और जदियों के गड़बंधन पर किसी के कुछ कोहने सुनने का कोई असल नहीं होने वाला है नितिस के इस कड़े रुक से इस पश्ट है कि पार्टी के खिलाफ जाने वाले नेताओं के लिए कोई जगह नहीं है मुखमंतरी ने कहा कि पावन वर्मा के लिए उनके दिल में बहुत इज़्जत है उन्हों जो थी ए नर्सी को लेकर बयान दिया है वह बयान पार्टी का नहीं उनका व्यक्तिकत बयान हो सकता है किसी भी नेताओं का पार्टी से बिना विचार भी मर्स किये किसी तरह का बयान देना गलत है विदित हो कि इस एनर्सी की मुद्दे पर जेडियो प्रवक्ता पन वर्मा ने पार्टी सु प्रीमो और मुखमत्री नितिस कुमार से सवाल किया था कि वे इन मुद्दों पर पार्टी का रूख सपश्ट करें पन वर्मा ने पत्र लिखकर कहा था कि 2017 में नितिश कुमार ने उन्हें बताया था कि बिजेपी मोदी किस तरह लोग तांतरिक मूल्यों को खत्म कर रहे हैं लेकिन अब वही नितिश उसी बिजेपी के साथ दिल्ली में गड़बंधन कर रहे हैं पार्टी प्रवक्ता ने आरोप लगा है कि इस डबल स्टेंडर्ड की वज़े से ही पार्टी के कई विधायक साथ छुड़ है पार्टी में ही कुछ ऐसे विचार है जो कि नितिश कुमार के साथ नहीं मेल खा रहे हैं और ऐसे मुद्दो को ले कर गुच्सा बढ़ता जा रहा है तो ऐथी इस वक्त की कुछ बड़ी खबरे आगे कि तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे हैं इंडिया 24 और सावन लाइब टीवी नमस्कार